नमस्कार आपका स्वागत है शिवालिक जर्नल में मैं हूँ अरुनेंदर कुमार इस वक्त 36 गड़ के नारायनपुर से एक बहुत बड़ी खबर आ रही है आपको बता दू कि यहाँ पर 23 मई 2024 को नकसलियों से एक भीषण मुटभेड हुई थी और इस मुटभेड में 7 नकसली जो हैं वो मारे गए थे उन्हें धेर कर दिया गया था लेकिन अब एक और खबर वहीं से आ रही है खबर आ रही है कि जब फोर्स के जवान जो हैं वो नकसलियों की जो डेड बॉडी है जो लाश है उसको ला रहे थे उसी वक्त नकसलियों ने फिर से उन पर हमला किया और इस बार फिर से मुटभेड हुई और एक और नकसली मारा गया इस प्रकार से अब मारे गए तोटल नकसली जो है उनकी संख्या जो है वो अब 8 हो चुकी है आपको बता दू कि यह पूरी जो घटना है वो नारायनपुर इलाके में हुई है सीमावर्ती इलाके में हुई है आपको बता दू कि इस ओपरेशन का नाम जो है वो इस ओपरेशन को जो नाम दिया गया था वो सूरेशक्ती ओपरेशन था जिसमें कई सारे अलग-अलग forces के जो जवान थे वो शामिल थे जिसमें की मुखिता जो है वो DRG के जवान थे बस्तर fighters थे और जो वहां की जो STF है उसके लगभग 800 से 900 जवान जो हैं वो इसमें सामिल थे उन्हें सूचना मिली थी कि इस इलाके में जो नकसली है उनकी प्लाटून 16 की उपस्तती जो थी नकसलीों की उसकी जानकारी मिली थी और एक जो कमिटी है उसकी वी इंद्रावती जो कमिटी है उसके भी सदस्यों के होने की जो है वो जानकारी मिली थी नकसलीों की जिसके बा जहां की खबर मिली थी जब नकसली ने देखा कि वो चारों तरफ से घिर चुके हैं तो उन्होंने फोर्स के जवानों पर गोली बारी की और जब इसी की जवाबी कारवाई में फोर्स के जवानों ने गोलियां चलाई तो इस मुठभेड में साथ नकसली पहले मारे गए थे आपको बता दू कि दंतेवाडा, बस्तर जिले की पोलिस, बस्तर जिले के DRG के जवान, बस्तर फाइटर्स, STF के ये सारे जवान जो थे इनोंने मिल करके इस ओपरेशन को अंजाम दिया था आपको बता दू कि नकसली जिस तरीके से मैंने बताया कि नकसली उने जगे जगे पर IED प्लांट कर रखा था और वो घरें जंगलों में छिपे हुए थे ताकि जो जवान हैं वो अगर उन तक पहुँचने की कोशिश करें तो वो इसकी चपेट में आ जाएं लेकिन जो हम नकसली जो हैं वो लगातार 36 गड़, छारखंड, महरास्ट के कई सारे ऐसे लाके हैं जहां पर अभी भी बहुत बड़े पैमाने पर एक्टिव हैं बहुत हद तक पिछले सालों के मुकाबलेगर आंकला देखा जाए तो यह आंकला हो सकता ही कि कम है लेकिन अभी भी नकसल जैसी समस्या हमारे देश में पनप रही है और कहीं न कहीं कोई न कोई ऐसी शक्तियां हैं बाहरी शक्तियां हैं जो इन्हें वित्वपोशित कर रही हैं जो इन्हें पाल रही हैं इन्हें हत्यार मोहिया करा रही हैं और इन लोगों को अपने ही देश के खिलाफ बगावती तेवर अपनाने के लिए मजभूर कर रही है या कहें पुतसाहित कर रही है आपको बता दू कि इस ओपरेशन के दौरान जो है किसी भी जवान को कोई भी नुकसान नहीं पहुचाए ऐसा अभी तक की खबर जो है वो बताई जा रही है नकसली जो है वो पूरे तरीके से इस भी घेरे हुए हैं ना तो वो काकेड जिले में जा सकते हैं और ना ही महरास्ट की सीमा मेर घुच सकते हैं अकसर यह होता है कि जब नकसली को एक राजी से खदेडा जाता है तो वो दूसरे राजी की सीमा में घुच जाते हैं और वो बढ़ी आसानी से बच जाते हैं लेकि alert पर हैं और इसी वज़े से नकसलियों के लिए इस वक्त निकलना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है और ऐसा बताया जा रहा है कि बहुत जल्दी ये भी ख़बर आ सकती है कि एक बड़े पैमाने पर नकसलियों को धेर किया जाएगा ये बहुत ही अच्छी खबर है बहुत ही एक तरीके से कहेज़े बहुत बड़ी सफलता है forces के जवानों के लिए क्योंकि हाली में हमने देखा था कि नकसलियों ने कई सारे हमारे जवानों पर हमला किया है हमारे जवान इस हमले में शहीद हुए है क्योंकि नकसलियों का जो हमला करने का तरीका है वो बहुत ही अलग है, वो पहले घात लगाते हैं, इंतिजार करते हैं वहाँ पर या फिर एक तरीके से कहें कि जवानों को गई बार गलत इंपुट दिया जाता है और इंपुट के अधार पर जर्ब कारवाई होती है तो जवान उनके जाल में फस जाते हैं और नकसली ओं का जो अटेक करने का फॉर्मेट है वो अक्सर जो है वो खेर करके हमला करते हैं 500-600-1000 की संख्या में भी नकसली होते हैं कई बार हमलों में और वो पूरी तरीके से सुनिश्चित कर लेते हैं कि जो जवान हैं हमारे वो एक दाइरे में आ उसके बाद वो एक साथ उन पर हमला करते हैं लेकिन उन्हीं की टैक्टिस को अब जो हमारे जवान हैं वो तोड़ करके उन्हीं के लिए इस्तमाल कर रहे हैं और इसलिए हमने देखा है कि नकसल का जो ग्राफ है दिन बादिन भारत में और भारत के नकसल प्रभावित राज् से समाप्त हो जाएगा आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा जय हिंद जय भारत